Hi friends, welcome to my channel. So friends, आज हम बात करेंगे कि why are people afraid of the SEO। क्यों लोगों के मन में एक डर है कि नहीं, यहाँ पे मैं अगर इस कोर्स को करूँ या मैं कहूँ कि इसमें अगर मैं अपने कैरियर बनाऊँ तो प्रॉब्लम आ जाएगी, नहीं मैं कर नहीं सकता। तो फिर मैं आपको आज इसी टॉपिक्स के बारे में कुछ डिटेल्स में बताना चाहता हूँ और आपको साथ साथ ये भी बताऊँगा कि where is the going the market, कहाँ जा रही है ये market. So friends, one by one, आप कहते हो कि नहीं ये मैं कर नहीं सकता, तो देखो अगर मैं कहूँ कि अगर आप बैंक में आपको पीओ की जॉब चाहिए, आप पहले ही सोचते हो कि मैं कंपटीशन पास नहीं कर सकता, तो डेफिनेटली आप नहीं कर पाओगे, राइट। सो फर्स्ट, अब पहला क्वेश्चन ये आते हैं कि यार ये बहुत ही complicated, it's too complicated. So मैं आपको ये बताना चाहता हूँ इट्स नॉट ए कॉम्प्लिकेटेड। जब आप किसी चीज़ को स्टडी करते हो, आप उसे देखते हो कि एक्चुअल में ये सिस्टम वर्क कैसे करता है, और अगर आप इसे समझ जाते हो कि ये सिस्टम वर्क कैसे करता है तो ये कॉम्प्लिकेटेड नाम की कोई चीज़ नहीं रह जाती है। इट्स ऑलवेज चेंजिंग, डेफिनेटली मैं कहूँगा कि चेंज होते हैं, कोई भी टेक्नोलॉजी चेंज होते हैं। आप ऐसे सोच के देखो कि पहले बैंक में लोग जाते थे तो क्या करते थे, कैलकुलेटर यूज़ करते थे, देन सिस्टम आ गए, अब सिस्टम के थ्रू होती है, फिर इंटरनेट आ गए, लोग वहाँ पे जाते हैं ऑनलाइन अप, अपना कैलकुलेट कैलकुलेशन कर लेते हैं, लोगों के पास website हो गई है, बैंकों के पास website हो गई है, आप नेट बैंकिंग करते हो, आप एवरी टाइप्स ऑफ द जो हम कहते हैं ना यूपीआई इंटीग्रेशन करके आप पेमेंट करते हो, तो टेक्नोलॉजी चेंज हो गई। तो डेफिनेटली जब टेक्नोलॉजी चेंज होंगे तो आपको भी उसी तरीके से अपग्रेड होना पड़ेगा, और ये बहुत ही डिफिकल्ट है। आपको बेसिक आइडिया है तो आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। It's technical. What is the meaning of the technical? Technical का मतलब ये होता है कि इसमें टेक्निकल क्या है। फर्स्ट थिंग मैं आपको ये समझा दूं कि टेक्निकल कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप किसी भी इंडस्ट्रीज में कुछ नया सीखने जाते हो तो फर्स्ट डे आपको क्या लगेगा, अरे कुछ तो पता नहीं, ऊपर से सारे गुजर गए। सेकेंड डे आपको लगेगा थोड़ा थोड़ा कि नहीं कुछ समझ में तो आया, वन परसेंट समझ में आया। तो अगर आप कहते हो कि यार मैं पढ़ता हूँ और उसको इम्प्लीमेंट नहीं करता हूँ तो वो गलत है। आपने यहाँ तो पढ़ लिया, आपको मैंने बता दिया ये सिस्टम ऐसे वर्क करता है, लेकिन जब आप इस सिस्टम के अंदर जाते हो और अगर उसे आप इम्प्लीमेंट खुद से नहीं करोगे तो आप कोई भी सीख नहीं सकते। Even not in the SEO field और the digital marketing field, even in the part of the bank की तैयारी करोगे तो डेफिनेटली आपको एप्टीट्यूड टेस्ट इंग्लिश में आनी चाहिए। So multiple choice of the questions होते हैं, तो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करो तो वहाँ भी पास नहीं कर पाओगे। तो इट्स अ टेक्निकल, यहाँ पे मैं कहूँ कि टेक्निकल है तो है, कुछ टर्म्स में है जैसे डेवलपमेंट में आपको पता होना चाहिए कि ऑप्टिमाइज कैसे करना है। लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि अगर आपने ये आइडिया हो कि आपको ऑप्टिमाइज कैसे करना है website की, तो आप कर सकते हो। You might not see results. अब लोग कहते हैं यार फोर्टी एक डेटा है जो मेरे को पता है जहाँ तक कि 72% peoples are saying कि यार मैं ना रिजल्ट्स देख नहीं पाता, राइट। मैं आपको एक बड़ा अच्छा सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। अभी मैं आपको ये समझाता हूँ कि एक्चुअली में जो इंडस्ट्री आज की डेट में चल रही है SEO की, आपको मैं कहूँ कि यार मेरे को ना इस कीवर्ड पे रैंक करनी है SEO दिल्ली पे। इफ़ यू आर सही में आपने कहीं सीखा है ना SEO, और अगर आपने यहाँ पे डिजर्व करते हो कि आपको रैंक कैसे लानी है इस पर्टिकुलर keywords पे, तो आप कर सकते हो, कुछ भी करके आप रैंक ले आओगे, फर्स्ट थिंग। लेकिन अगर आपको आइडिया ही नहीं है कि आपको रैंक कैसे करना है तो आप कैसे रैंक लाओगे? तो बहुत लोग ऐसे होते हैं कि ये कहते हैं तीन महीने में रैंक कर दूंगा, चार महीने में रैंक कर दूंगा, कैसे पॉसिबल है आप बताओ? क्या हमें बैकलिंक्स बना दूं, बहुत सारे बहुत सारे वर्क कर दूं, स्टफिंग कर दूं, तो क्या उससे रैंक आ जाएंगे? नहीं, उससे आपकी रैंक नहीं आएंगी। आपको ध्यान देना है टेक्नोलॉजीज पे, आपको समझना पड़ेगा कि एक्चुअल में ये रैंक कराने के लिए इस पर्टिकुलर टर्म्स को हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, कैसे हम उसकी ऑन पेज करेंगे, कैसे उसकी ऑफ पेज करेंगे। और इवन आप जब आप रैंक चेक करते हो तो आप दस पेज तक चेक करते हो, ट्वेल्थ पेज तक चेक करते हो, तो क्या देखते हो आफ्टर थ्री और द फोर मंथ्स जो चीज़ें टेंथ पे थी वो एट पे पेज पे आ गई, एट से सिक्स पे आ गई, तो this one is the improvement. यानी जो आप वर्क कर रहे हो वो रियली अच्छा है, वो बहुत ही अच्छी है और डेफिनेटली उससे आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेगा। मोस्ट ऑफ people यार रिजल्ट्स नहीं आ रहे, दैट्स द रीज़न कि रिजल्ट्स क्यों नहीं आ रहे, आपने टाइम नहीं लगाया, आपने सही तरीके से इम्प्लीमेंटेशन नहीं की। दैट्स द वे कि अगर आपको इस तरीके से आपने इम्प्लीमेंटेशन सही नहीं की तो रिजल्ट्स नहीं आएंगे। So right approach will be the right for your the business success. There is a lot of the bad info. अब क्या होता है, लोगों को कहते हैं ना कि मैं आपको कुछ बता रहा हूँ, कुछ लोगों ने कुछ ऐसे बताया, कुछ लोगों ने वीडियो जैसे बनाए, कुछ लोगों ने अपने ब्लॉग में ऐसे लिखा, तो ये कन्फ्यूजन क्यों? ये कन्फ्यूजन इसलिए क्योंकि आपने उसे इम्प्लीमेंट नहीं किया। अगर आपने सही अप्रोच पता हो कि मेरे को ऐसे इम्प्लीमेंटेशन करना है, या ऐसे कीवर्ड रिसर्च करनी है, ऑन पेज करनी है, ऑफ पेज करनी है, टेक्निकल SEO को हमें कॉन्सेंट्रेट करना है कि कैसे इसमें हम मैक्सिमम सही कर सकते हैं, तो आपको ये बैड इन्फो वाली जो ऑप्शंस है ना, ये ऑटोमेटिकली आपके माइंड से रिमूव हो जाएगी। देखो फ्रेंड, मैं तो यही कहता हूँ कि लोग कहते हैं आज की डेट में यार टीचर में चला जाऊँगा, पच्चीस हज़ार रुपये पचास हज़ार रुपये के लिए लोगों ने देखो बीस लाख की कॉम्पिटिशन्स, मतलब बीस लाख लोग भर देते, फॉर्म फिल करी कर देते हैं इस तरीके से। कंपटीशन कितना, आप सोचो ना, बीस हज़ार वैकेंसी भी निकल गई, बीस लाख में कॉम्पीट करना आप सोच लो कितना डिफिकल्ट है। आप खुद सोचो, इन नॉट इन द, मैं कहता हूँ टीचर्स में, in the bank PO, in the IAS, आज की डेट में रियली बहुत टफ हो गए हैं। टफ का रीज़न ये है कि कंपटीशन बढ़ रहा है। डेफिनेटली क्या हो रहा है कि एवरी ईयर पाँच से कम से कम, तो मुझे लगता नहीं है कि मेरे को आइडिया उतनी तो नहीं है, बट मुझे लगता है कि अराउंड forty to fifty lakhs peoples every years they are looking for the job in the India. अब आप सोचो 40-50 लाख की वैकेंसी कहाँ आएगी, कितने लोगों के पास है। मैं इसका भी आंसर्स दूंगा कि कहाँ पे आएगी और कैसे आप वहाँ पे अपना कैरियर इस्टेब्लिश कर सकते हो। सो दीज आर, आपको डरने की जरूरत नहीं है। Why are people afraid of the SEO? तो मैं कहूँ कि अगर आपके पास सही अप्रोच है, आपने सही लाइन को पकड़ा है, आपने सही तरीके से किसी से ट्रेनिंग ली है, तो आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं आनी है, राइट। अब बात करते हैं कि क्या ऐसा कुछ स्टैटिस्टिक्स है, राइट, जो आपके SEO में ग्रो करे। मैं क्यों कह रहा हूँ कि SEO आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। रीजन बिहाइंड कि मैं चाहता हूँ कि बहुत लोग होते हैं कि बहुत ट्राई करते हैं अनदर सेक्टर्स में, इंडस्ट्रीज में, उनको सक्सेस नहीं मिलता, तो हो सकता हो कि उनको राइट अप्रोच कोई देने वाला ना हो। मैं इसकी बात इसलिए कर रहा हूँ कि यहाँ पे अगर मैं ग्रोथ की बात करूँ तो इंडस्ट्री ग्रोथ यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा है, राइट। अभी मैंने यहाँ पे लिखा Google searches for SEO, the number of Google searches for the SEO. Single सी बात है कि अगर आप सोचो कि मुझे SEO keywords को प्रमोट करना, only the single SEO keyword, आपको लगता है कि ये 2 साल या 1.5 साल के पहले आपको रैंक हो जाएगी? नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि आपको पूरी SEO इंडस्ट्रीज को समझना पड़ेगा SEO keywords तक पहुंचने के लिए, राइट। तो है ट्रैफिक, लेकिन यहाँ पे आप इसे नॉलेज के हिसाब से, आप ट्रैफिक के हिसाब से बात करो तो definitely this one is a very traffic के, um, डिफिकल्ट कीवर्ड से इसको प्रमोट करना मुश्किल है थोड़ा सा, लेकिन हाँ आ सकते हो। कब? जब आप इसमें टाइम इन्वेस्ट करोगे। इंडस्ट्री ग्रोथ सबसे इंपॉर्टेंट बात, मैं डेटा की बात करता हूँ। According to the Statistica, the global, आप सोचो SEO software market size was valued over 20 billion in 2020 में थे and is projected to continue growing in the coming years में कर रहे हैं। अभी मैं इसके आपको एग्जैक्ट डेटा भी दिखाऊंगा कि आज की डेट में ये इंडस्ट्री कहाँ पे चली गई है, राइट। अब देखो मैं इसमें क्यों आपको ये दिखा रहा हूँ, अब बड़ा सिंपल सा फैक्टर आपको समझाता हूँ। आज की डेट में कंपटीशन तो है, चाहे वो आप प्राइवेट जॉब में जाओ चाहे वो पब्लिक सेक्टर में जाओ, आप समझो इन कॉन्सेप्ट को तो आपको आइडिया लग जाएगा। दुनिया जो है ना एक नया प्लेटफॉर्म पे अब आ रही है एआई टेक्नोलॉजी में, राइट। अब जब टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा वास्ट हो गई है, इतनी ज़्यादा लोग आगे एग्रेसिव होकर वर्क कर रहे हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो SEO की इंडस्ट्री है ये आने वाली, यानी मैं 2032 की बता रहा हूँ, ये सबसे ज़्यादा ग्रोइंग मार्केट होगी digital marketing में। अब आप ऐसे समझो, इंडिया में कितने लोग ऐसे पर्सन हैं जो अमीर है, आप मान के चलो 10%, 90% है जो स्ट्रगल करते हैं।
उनमें से 90% में से मैं जैसे लोग हैं जो मतलब कि इनके पैसों की प्रॉब्लम्स होती है, पैसे उतने नहीं होते कि आप एक कंपनी ऑर्गेनाइज कर सको, ओपन कर सको। तो यहाँ पे आपको एक आइडेंटिटी बनना है, कैसे आप बनोगे? देखिए, अगर आपने अपने आप को प्रमोट करना है तो आप क्या करोगे? कोई सोशल मीडिया का आप लोगे सहारा, जहाँ पे अपनी एक प्रोफाइल बनाओगे उसे प्रमोट करोगे, कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं। या अपनी एक website बनाओगे जहाँ पे आप उस पर्टिकुलर keywords पे रैंक करोगे तो आपको लीड्स आएंगे। तो these are the positive factors हैं यहाँ पे जो आपको यहाँ पे हेल्प करते हैं आपके बिजनेस को ग्रो करने में, और अपने आप को सेल्फ, अपने आप को आप खुद को ग्रो कर सकते हो, राइट। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये मार्केट एक ऐसी ग्रोइंग मार्केट है जहाँ पे आप समझ सोच सकते हो कि ये मार्केट में अगर बढ़ते चले गए तो ये मतलब कि इतनी ज़्यादा वास्ट मार्केट हो बन चुकी है आज की डेट में कि आप बिलीव नहीं कर सकते। और इवन मैंने एक Instagram पे अभी एक पोस्ट की थी, वो मैं आपको दिखाता हूँ, ऑर्गेनिक सर्च के बारे में थे। ओके, जस्ट मिनट, मैं अभी मैंने लिखा भी था इस बारे में, सर्च क्वेरीज इन इंडिया में जो लोग सर्च करें, India AI boost is the effective factors, this one is the partnership. Just मैं आपको दिखाता हूँ, वो बहुत अच्छी डेटा थी। Online presence to the reach new heights, reviewing the market, and one is the AI is the, आप देखो मैं ये जो पोस्ट मैं यहाँ पे देता हूँ ना, this is the latest tendency जो आने वाले मार्केट के बारे में मैंने बताने की कोशिश की है। आप समझो मैं आने वाले मार्केट में बताने की कोशिश की है कि ये जो मैं यहाँ पे जो कोट्स बना के दे रहा हूँ ना, these are the future, ये फ्यूचर है जो आपको हेल्प करेंगे कैरियर को ग्रो करने में, राइट। अभी आप देखो मैंने यहाँ पे एक ऐड भी बना रखा है, सिर्फ ये इसलिए कि लोग आकर कम से कम उन चीज़ों को समझो कि एक्चुअल में वो सिस्टम है क्या, क्योंकि आप जब तक उस कॉन्सेप्ट को, उस सिस्टम को नहीं समझोगे तो आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेगा। और आज की डेट में ये ग्रोइंग मार्केट फ्रेंड, क्योंकि टेक्नोलॉजी इसके अंदर बहुत आ रही है। मैं अभी कहूँ कि वॉइस सर्च ऑप्टिमाइजेशन है, रिस्क नहीं परसेंट, जीरो रैंकिंग है, व्हाट इज दिस वन, तो जब तक आप इसे पढ़ोगे नहीं तब आपको आइडिया लग नहीं सकता। बट अगर मैं बात करता हूँ ना search engine optimization market values क्या है, सो फ्रेंड आपके सामने ये डेटा है। ओके, आप, आप देख सकते हो ग्रोइंग 2019 के बाद देखो टू कहीं भी अगर आपको लगता हो कि इसने ग्रो नहीं किया ये मार्केट, ये बढ़ती जा रही है। आप देखो यहाँ पे बढ़ती जा रही है, ये ग्रोइंग मार्केट है। तो आप आइडिया लग सक-, लगा सकते हो कि 2032 तक ये जो डेटा दी गई है ये कहाँ मार्केट जाके रुकेगी, सीधी सी बात है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होते हो, आपने इसे तरीके से सीखते हो या किसी से ट्रेनिंग लेते हो एक्सपर्ट से, तो आपको ये चीज़ें सोचने की फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आपको कितना ज़्यादा यहाँ पे एक्टिव होने की ज़रूरत है। अब देखो मैं एवरी डेटा इज है global search engine optimization market segmentation outlook by component 2022 and 2030। कोई भी आप देख लो, कोई भी ग्राफ में कहीं अगर निगेटिविटी आ रही है तो आप बता सकते हो कि नहीं, यहाँ पे निगेटिविटी है। तो आप देख लो कितनी ज़्यादा ये चीज़ें बढ़ती जा रही है। In the every expectations, this one is the expectation 2032। अभी आपसे 2024 चल रहा है, यानी 8 साल की मैं बात कर रहा हूँ, कहाँ मार्केट जाकर रुकेगी, यानी कि बाईस दस बत्तीस, यानी कि 8 साल बाद आप सोचो कि मार्केट कितना ज़्यादा ये ग्रो होकर आएगा। तो कहाँ पे आपको लग रहा है कि पॉजिटिव एस्पेक्ट्स बन रहे हैं, आप खुद सोच के देखो। मैं आपको हर डेटा यहाँ पे दिखा रहा हूँ, सारे डेटा SEO से रिलेटेड है। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये search engine optimization की मार्केट कितने मिलियन बिलियंस डॉलर्स में जा रहे हैं। सो, मैं ये नहीं कहता कि आप आओ इसमें कैरियर बनाओ, मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ पे ज़्यादा भीड़ ना हो वहाँ से हट के कुछ अगर आप एक्स्ट्रा एक्टिविटी कुछ करते हो तो डेफिनेटली यू विल एक आपको एक अच्छा रास्ता मिलेगा। और मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, अगर मैं कहूँ कि इंडिया में आज की डेट में अराउंड 5 लैक्स people नीड है अभी SEO में, तो ये गलत नहीं है। नीड है अभी भी 5 लाख लोगों की जो अवेलेबल नहीं है मार्केट में, वो चाहिए। वो कहाँ से चाहिए? तो वो आप जैसे लोग हो जिसे आप इसे सीख कर आप अपने कैरियर्स को बूस्ट कर सकते हो। और मैं आपको 100% कहता हूँ, आप 10 साल बाद भी बात करोगे तो मैं यही बातें बोलूँगा, क्या कर सकते ये कि आप कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर रियली में आप इंटरेस्टेड हो तो आप मेरे चैनल्स पे भी आप आ सकते हैं। उस चैनल पे आने के बाद, राइट, यहाँ पे जब आप मेरे चैनल पे आते हो तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे कंप्लीट फ्री SEO कोर्सेज हैं। आपको व्यू फुल प्लेलिस्ट पे आना है और यहाँ पे अराउंड कितने अराउंड द 46 वीडियोज है। सो आप वन बाय वन करके आप इसे वॉच करो। और इवन नॉट है कि वॉच करना है, इससे इम्प्लीमेंट करना है। मैं ये नहीं कहता हूँ, अगर आप रियली किन इंटरेस्टेड हो इस फील्ड में तो आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप बिना कहीं इन्वेस्टमेंट, कहीं पैसे लगाए, आप अगर आपने तरीके से video को देखा, यहाँ पे पूरी प्रैक्टिकल अप्रोच जो इंडस्ट्री में वर्क होते हैं, जो कंपनी में वर्क होते हैं, वो बताई है मैंने। तो अगर आपने इन चीज़ों को आपको अगर आपको लगता है कि सीखना है तो डेफिनेटली आप सीख सकते हो। और रियली में कोई इशू आती है किसी भी तरीके से, सो यू कैन कॉन्टैक्ट मी भाई मैं द व्हाट्सअप नंबर जो मेरे यहाँ पे अबाउट अस सेक्शंस में है, तो आप वहाँ से भी आप मुझसे बात ये मैसेज छोड़ ड्रॉप कर सकते हो। So I will be help you. तो फिर मैं ये कहता हूँ कि अगर कैरियर है यहाँ पे तो है। मैंने आपको 10 साल का दे दी ये एग्जाम्पल्स की ये कैरियर्स कहाँ जाके रुकेगी, इसकी कोई लिमिट नहीं है।
राइट। जैसे कहते हैं ना कि अनलिमिटेड इसका है ही नहीं, इसकी अंत ही नहीं है। तो this one is the technology जहाँ पे जॉब की अंत ही नहीं है। तो डेफिनेटली अगर आपको ये video पसंद आता है और definitely you are interested for a new learn the new technology, definitely welcome to the digital marketing. So friends, तब तक के लिए good day for all of you.